ETABS का ये एट्थ लेक्चर है। लास्ट लेक्चर में हमने सिंपल एक बीम की एनालिसिस की थी जिसके अंदर हमने पॉइंट लोड लगाया था। आज हम तीन प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखेंगे इस लेक्चर में। एक प्रॉब्लम आपको सामने दिखाई दे रही है जिसके अंदर हमने यूडीएल लगाया है, uniformly distributed load 4 kilo newton per metre का, और 10 मीटर की ये लेंथ की बीम है, और यहाँ पर हमें प्रॉपर्टी भी दी हुई है 300 बाई 350 mm। इसके अलावा हम दो प्रॉब्लम्स और देखेंगे। एक प्रॉब्लम में हम मल्टी सपोर्ट यूज करेंगे, और जो सबसे लास्ट प्रॉब्लम है आपकी उसमें हम एक स्ट्रक्चर देखेंगे। अभी तक हमने जो पॉइंट लोड लगाया या फिर जो यूडीएल हम जो सामने देख रहे हैं इनको हम ग्रेविटी में लगाते हैं, लेकिन लास्ट जो हमारी प्रॉब्लम होगी उसके अंदर स्ट्रक्चर में हम ये देखेंगे कि अगर हमें डायरेक्शन चेंज करनी हो लोड की तो हम कैसे करेंगे। तो इस प्रॉब्लम से हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए सामने आपको सिंपल एक प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, 10 मीटर की आपकी बीम है। लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक पिंड सपोर्ट आपको दी गई है। राइट साइड में आप यहाँ पर देख रहे हैं तो ये आपको फिक्स सपोर्ट यहाँ पर दिखाई दे रही है, और 4 किलो न्यूटन का जो है आपका यहाँ पर लोड है और 10 मीटर इसकी लेंथ है। तो हम इसके लिए एक ग्रिड पहले बना लेते हैं ETABS में, और ETABS में हम इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करके देखते हैं। तो न्यू मॉडल से मैं स्टार्ट करता हूं। मैंने न्यू मॉडल पर क्लिक किया। न्यू मॉडल पर क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाता है कि आपको जो यूनिट्स रखनी है वो क्या रखनी है। तो मेरी जो प्रॉब्लम है उसमें जो मुझे यूनिट दी गई है वो मीटर में दी गई है और लोड मुझे किलो न्यूटन में दिया गया है। तो मैट्रिक एसआई यूनिट मेरी यहां से सेलेक्ट होनी चाहिए। Then मैंने ओके किया। अब जो आपको बीम बनानी है उसकी लेंथ 10 है। तो अभी मिनिमम देखिए यहां पर एक चीज ध्यान रखिएगा कि मिनिमम जो आपको ग्रिड लाइन रखनी होती है एक्स में या वाई में वो हम 2 रखते हैं। अगर आप सिंगल 1 रखेंगे तो आपको ग्रिड दिखाई नहीं देगा, तो इसीलिए जो मिनिमम वैल्यू है हम उसको यहाँ पर भी 2 रख रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर एक्स की वैल्यू 2 दी और वाई की वैल्यू मैंने यहाँ पर 2 दे दी। ठीक है, वाई से वैसे हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन 2 नंबर ऑफ लाइन मैंने एक्स में दी है तो मैंने वाई में भी 2 दे दी है। लेंथ मुझे एक्स में रखनी है 10, तो मैंने 10 लिखा, और वाई में हम लेंथ कुछ भी रख सकते हैं। नंबर ऑफ स्टोरी से भी मुझे कोई इस प्रॉब्लम में मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर 1 स्टोरी रख रहा हूं, और then मैंने इसको ओके कर दिया। और ओके करने के बाद आपका एक ग्रिड यहां पर तैयार हो जाएगा जो आपने डाटा बनाया है। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो भी आपका फिगर है अगर आपको उसका जो है शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट देखना होता है तो आप उसको फ्रंट से देखते हैं। तो फ्रंट में देखने का तरीका मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बता चुका हूं मैं। तो अभी यहां पर क्या करते हैं हम, ये टॉप व्यू में मुझे नहीं देखना, मैंने बंद कर दिया, डायरेक्ट हम थ्री में आते हैं। अब यहां पर देखिए आपको एक बीम जनरेट करनी है, और बीम को जनरेट करने से पहले हमें उसके सेक्शन जनरेट करना होगा, और सेक्शन से पहले हमें मटेरियल जनरेट करना होगा। तो मैं मटेरियल डेफिनेशन में चलता हूं और यहाँ से ऐड न्यू मटेरियल मैंने किया, और यहाँ से मैं इंडिया सेलेक्ट करके आपका जो भी रीजन है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए, कंक्रीट या स्टील जो भी आपको एनालिसिस करनी है वो सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने एम ट्वेंटी फाइव यहाँ से ग्रेड करके ओके कर दिया। ये सारे ऑप्शंस अभी मैं डिफॉल्ट रखता हूँ और then okay, और उसके बाद में ये आपका देखिए मटेरियल यहाँ पर बन चुका है। Then मैं इसको ओके कर देता हूँ।
एक बार फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब डिफाइन में जाएंगे और सेक्शन प्रॉपर्टी अब की बार हम डिफाइन करेंगे। और प्रॉब्लम में जो आपको सेक्शन प्रॉपर्टी दी गई है वो दी गई आपको 300 बाई 350 mm। तो मैं यहाँ पर एक न्यू प्रॉपर्टी ऐड करता हूँ रेक्टेंगुलर, और रेक्टेंगुलर ऐड करने के बाद उसका नाम मैं यहाँ पर रख देता हूँ, देखिए बीम, और जो प्रॉपर्टी है मेरी 300 बाई 350, ये मैं यहाँ पर प्रॉपर्टी रख देता हूँ। मटेरियल मुझसे पूछा जा रहा है M25 जो मैंने अभी बनाया था। डेप्थ मैं यहाँ पर रख देता हूँ 350 और विड्थ में रख देता हूँ 300, तो 300 मैंने रख दिया यहाँ पर। और ये डाटा मैंने सारा डिफॉल्ट रखा, बाकी देन ओके कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर एक आपकी जो प्रॉपर्टी आपने अप्लाई करी है वो यहाँ पर आपको शो हो रही है। देन मैं ओके कर देता हूँ। तो मटेरियल मेरा बन चुका है और जो बीम की प्रॉपर्टी है वो भी मेरी बन चुकी है। थर्ड नंबर पर चलते हैं, हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर बीम जो है वो क्रिएट करनी है। तो उसके लिए देखिए हम चलते हैं क्विक बीम पर, क्विक ड्रॉ बीम पर। तो मैंने क्लिक कर दिया क्विक ड्रॉ बीम को, और क्लिक करने के बाद सिंपल आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहां से आप चाहें तो प्रॉपर्टी को पहले सेलेक्ट करके फिर यहाँ क्लिक करिए। तो मैं अभी डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक कर रहा हूं। क्लिक करने के बाद अब इसको हम फ्रंट व्यू में देख लेते हैं। तो मैंने एलिवेशन पर क्लिक किया। एलिवेशन पर क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ से टू सेलेक्ट किया क्योंकि मुझे टू ग्रेड आई से इसका जो है व्यू फ्रंट व्यू मुझे चाहिए। तो मैंने यहाँ पर टू सेलेक्ट किया और इसको मैंने अप्लाई देन ओके कर लिया। तो ये देखिए फ्रंट व्यू में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब हमें क्या करना है कि इसकी जो प्रॉपर्टी थी जो मैंने बनाई थी उसको अप्लाई करना है। तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जिसकी प्रॉपर्टी होती है अप्लाई करने के लिए आप पहले उसको सेलेक्ट करते हैं। तो मुझे बीम की अगर प्रॉपर्टी देनी है तो मुझे बीम सेलेक्ट करनी होगी पहले। मैंने बीम को सेलेक्ट किया, देन असाइन, और असाइन में मैंने फ्रेम में सेक्शन प्रॉपर्टी को सेलेक्ट किया। जैसे ही आप सेक्शन प्रॉपर्टी को सेलेक्ट करेंगे एक टैब आपके सामने ओपन हो जाएगा और इस टैब में जो प्रॉपर्टी आपने बनाई हुई है 300 बाई 350 की उसको आप सेलेक्ट करके अप्लाई करेंगे, देन ओके करेंगे। तो यहां पर आपको देखिए लिखा हुआ दिखाई दे रहा है कि आपने जो प्रॉपर्टी थी वो यहां पर अप्लाई कर दी है 300 बाई 350 की। अब हम प्रॉब्लम में आगे चलते हैं। प्रॉब्लम में यहां पर देखिए जो लेफ्ट साइड है यहां पर आपको क्या दिया हुआ है, यहां पर आपको एक पिन सपोर्ट दी है और राइट साइड में आप देखेंगे तो यहां पर आपको फिक्स सपोर्ट दी है। तो देन आप क्या करोगे, आप सिंपल ड्रैग करके आप नोड को सेलेक्ट करेंगे। मुझे यहां पिन सपोर्ट अप्लाई करनी थी तो मैं असाइन में गया, जॉइंट मैंने सेलेक्ट किया और जॉइंट पे मैंने रिस्ट्रेंट को सेलेक्ट किया। रिस्ट्रेंट को सेलेक्ट करने के बाद देखिए पहला ऑप्शन आपका फिक्स का है, सेकंड आपका पिंड है और थर्ड आपका रोलर है। तो मुझे सेकंड ऑप्शन यानी पिंड सपोर्ट मुझे यहां पर अप्लाई करनी थी, देन अप्लाई ओके। तो देखिए यहां पर पिंड सपोर्ट आपकी अप्लाई हो गई है। अब हम ट्रैक करके जो ये वाली नोड है इसको सेलेक्ट करेंगे और असाइन में जाके हम सेलेक्ट करेंगे जॉइंट रिस्ट्रेंट और यहां से मैं फिक्स सपोर्ट को सेलेक्ट कर दूंगा और अप्लाई देन ओके। अब देखिए राइट साइड में जो है आपकी वो फिक्स सपोर्ट अप्लाई हो गई है, लेफ्ट साइड में आपकी पिन सपोर्ट अप्लाई है।
हम यहाँ पर प्रॉपर्टी अप्लाई कर चुके हैं, सपोर्ट अप्लाई कर चुके हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है जो एनालिसिस का, वो क्या होना चाहिए, जो लोड कंडीशन है वो आपको अप्लाई करनी है। तो लास्ट लेक्चर में मैंने पॉइंट लोड बताया था, यहां मैं बताने जा रहा हूं कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड आप कैसे अप्लाई करेंगे। 4 किलोमीटर पर मीटर यहां पर दिया हुआ है, तो मैं इसको देखता हूं यहां पर ETABS में। तो ETABS में मैंने क्या किया कि देखिए बीम पर आपको लोड अप्लाई करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बीम को सेलेक्ट करना पड़ेगा। देन आप असाइन में जाएंगे और असाइन में जाने के बाद फ्रेम लोड पर आप जाएंगे। देखिए जो लोड है आपके फ्रेम के वो फ्रेम लोड में मिलेंगे आपको। पहला ऑप्शन पॉइंट मैंने लास्ट लेक्चर में यहां से भी बताया था आपको। सेकंड ऑप्शन है डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, तो मैंने डिस्ट्रीब्यूटेड को सेलेक्ट कर लिया। अब यहां पर देखिए ये जो तीन पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं, ये तीन पॉइंट वही हैं जो मैंने डिफाइन किए थे। यानी अगर आपको एक लोड पहले से दिया और उसमें कुछ ऐड करना है तो आप पहले ऑप्शन को टिक करेंगे। रिप्लेस मतलब या तो आपको नया लोड लगाना है या कोई ऑलरेडी पहले से आपने लोड लगाया हुआ है उसको हटा के लगाना है कोई दूसरा लोड, तो आप रिप्लेस पर जाएंगे। डिलीट का मतलब है कि अगर कुछ गलती से आपका लोड लग गया और आपको उसे डिलीट करना है, देन आप थर्ड ऑप्शन यहां से चूज करके अप्लाई कर देंगे। तो ये मैं आपको लास्ट लेक्चर में बता चुका था। आगे चलते हैं हम। फोर्सेस मुझे यहां से सेलेक्ट करना है फोर्स, डायरेक्शन मेरी ग्रेविटी, ग्रेविटी मतलब जेड डायरेक्शन देखिए आपकी ऊपर की तरफ है और लोड आपका नीचे की तरफ लग रहा है, तो नीचे क्या होता है हमारा ग्रेविटी होती है। तो हमें यहाँ पर डायरेक्ट हमने ग्रेविटी ले ली, डायरेक्शन यहाँ पर नहीं दी हुई है, उसके बजाय आपको ग्रेविटी मिलेगा। तो मैंने यहाँ से ग्रेविटी को सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए। ठीक है, दो ऑप्शन मैंने लास्ट लेक्चर में बताए थे आपको, लेकिन अभी आपको क्या करना है कि आपको यूडीएल अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है यूनिफॉर्म लोड, तो अगर आपको यूनिफॉर्म लोड पूरी बीम पर अप्लाई करना है तो इन वैल्यू से आपको कोई भी मतलब नहीं है, आप इन वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं करेंगे और डायरेक्ट यहां पर लिख देंगे आप जो आपको वैल्यू दी गई है। तो आपको वैल्यू दी गई थी 4 किलो न्यूटन पर मीटर, तो मैंने यहां पर डायरेक्ट लिखा 4 और 4 लिखने के बाद मैंने इसको अप्लाई कर दिया, देन ओके. अब देखिए आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, यहां पर वैल्यू दिखाई दे रही है 4 किलो न्यूटन और आपको यहां पर लोड ये यूडीएल लगता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखिए सारा काम मेरा हो चुका है, यहां पर प्रॉब्लम में प्रॉपर्टी अप्लाई हो चुकी है, सपोर्ट अप्लाई हो चुकी है, लोड अप्लाई हो चुका है। अब मुझे एनालाइज करना है, तो एनालिसिस करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पर रन एनालिसिस का एक ऑप्शन है, F5 इसकी शॉर्टकट की है। देन आप क्लिक करेंगे इस पर और क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप इसको सेव कर दीजिए प्रोजेक्ट को। तो मैं इसको प्रोजेक्ट 1 के नाम से सेव कर देता हूं, प्रोजेक्ट 2 के नाम से सेव कर देता हूं, क्योंकि एक प्रोजेक्ट मैं लास्ट लेक्चर में बना चुका हूं। तो प्रोजेक्ट 2 देन सेव, और सेव करने के बाद अब आपको इसकी डिफॉर्म शेप दिखाई देगी। देखिए जैसे आपका ये एनालिसिस हो जाएगा तो यहां पर एक डिफॉर्म शेप जो है वो आपको यहां पर दिखाई देगी। देखिए, और यहां पर एक ऑप्शन आ जाता है स्टार्ट एनिमेशन। तो जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो किस तरीके से वहां पर लोड का इफेक्ट होगा और किस तरीके से वहां पर वाइब्रेशन जनरेट होंगे, ये इफेक्ट आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा एनिमेशन के थ्रू।
अब मैं इसको स्टॉप कर देता हूं और स्टॉप करने के बाद अब हम चलते हैं। देखिए मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि अगर आपको शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट देखना तो आप यहां पर जाएंगे। तो मैंने क्लिक कर दिया, मुझे बेंडिंग मोमेंट देखना था। बेंडिंग मोमेंट थ्री थ्री का मतलब है कि आपको y के अबाउट मोमेंट देखना है, थ्री थ्री का मतलब y डायरेक्शन, और टू टू का मतलब बताया था मैंने शियर फोर्स z डायरेक्शन में। मैं एक बार फिर से इसको रिपीट कर दूंगा। आपको मोमेंट देखना है z के अबाउट, तो देखिए मोमेंट थ्री थ्री आपने सेलेक्ट किया और अप्लाई करके इसको ओके कर दिया। यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, मैं एक बार डायरेक्शन यहां पर डिफाइन कर देता हूं। देखिए एक्स डायरेक्शन आपको इधर साइड में मिलेगी, ये है आपकी, ऊपर आपकी जेड डायरेक्शन होती है और वाई डायरेक्शन आपकी ये है। तो मूवमेंट का मतलब क्या है कि वाई के अबाउट आपको मूवमेंट मिलना चाहिए, है ना। मूवमेंट यही तो है कि आप वाई के अबाउट देखेंगे, तो थ्री थ्री का मतलब हो गया आपका वाई। और अब आते हैं हम शियर फोर्स पे। टू टू का मतलब क्या है, टू टू का मतलब क्या है, जो शियर फोर्स होगा वो कहां मिलेगा आपको, डायरेक्शन आप ऊपर है आपकी जेड की, तो शियर फोर्स इसी डायरेक्शन में मिलना चाहिए आपको। तो इसलिए वहां पर जो डायरेक्शन दी गई है वो क्या दी गई है, टू डैश टू, और इसका मतलब है आपका जेड डायरेक्शन। यहां पर आपको देखिए कलर से दिखाई दे रहा है आपका मोमेंट। अगर आपको वैल्यू चाहिए तो आप सिंपल यहां पर सेलेक्ट करेंगे show value at controlling station on diagram, then apply कर दिया आपने, ओके कर दिया। 46.3988 ये आपकी जो है मोमेंट की वैल्यू आ गई। अगर आपको यहां से शियर फोर्स देखना है तो शियर फोर्स टू टू आप सेलेक्ट करेंगे, अप्लाई देन ओके, तो ये आपकी शियर फोर्स की वैल्यू आ गई। यहां पर एक एंड पर है 24.8481 एंड एक एंड पर है 41.3941। अब अगर आपको यहां से सेल वेट की एनालिसिस नहीं करनी है, यानी ये जो लोड आपका आ रहा है वो cell weight and then plus आपने जो लोड लगाया था वो है। अगर आपको अपने सिंपल लोड की एनालिसिस करनी है, सेल वेट ऐड नहीं करना है, तो आप लास्ट लेक्चर में जाके देख सकते हैं कि किस तरीके से हम सेल वेट हटा के इसको एनालाइज करेंगे। तो ये थी मेरी पहली प्रॉब्लम।